बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी वीडियो अगर आप सीखने के इच्छुक हैं तो। अगर आप क्रिप्टो में सिर्फ ऐसे पैसा बनाने आए हैं कि मैं आराम से बैठूं और पैसा बनता रहे, तो आप अभी वीडियो बंद कर दीजिए और अभी क्रिप्टो छोड़ भी दीजिए। अनफॉर्चुनेटली अगर आप क्रिप्टो में पैसा बनाना चाहते हैं तो आपको मैक्रो इकोनॉमी के बारे में पता होना चाहिए। 99% लोग जापान के कैरी ट्रेड को अभी तक नहीं समझ पाए हैं और उनको ये भी नहीं पता कि बिटकॉइन उनचास हज़ार तक क्यों जाकर आया है। मेरा आपसे आश्वासन और आपसे अनुरोध भी है, ये वीडियो 10 मिनट की ज़रूर देखिएगा, अपना पूरा समय इसको दीजिएगा ताकि आप जो है क्रिप्टो के आने वाले क्रैशेस से बच सकते हैं और क्रिप्टो के ऊपर और खासकर बिटकॉइन बिटकॉइन पे अपना पोर्टफोलियो बना सकते हैं। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका स्वागत है। पूरी वीडियो देखिएगा, I am pretty sure आप इस वीडियो को जरूर लाइक करेंगे क्योंकि ये मेरी सबसे ज्यादा हार्ट फेल्ट वीडियो है। सो that मैं टीचर हूँ एक, मतलब मैं I am an educator, मुझे लोगों को पढ़ाना अच्छा लगता है, सिखाना अच्छा लगता है, इसलिए मैं चाहूँगा कि आप उसकी कदर करें। पहले दो मिनट सिर्फ मैं आपको हर बार की तरह हर रोज़ का एक रिव्यू अबाउट बिटकॉइन का price stamp four hourly time frame पर हम, हम forget about the orange box, but एक प्राइस है जहां से बिटकॉइन बार बार टकरा कर वापस आ रहा है, वो प्राइस करीब सत्ता सत्तावन हज़ार पाँच सौ का है। और ये चीज़ हम लगातार पिछले तीन चार दिनों से देख रहे हैं। It is just a coincidence कि हमारा ऑरेंज बॉक्स वहीं पर है। हमारा ऑरेंज बॉक्स अगर आप इस चैनल को तीन चार साल से फॉलो कर रहे हैं तो आप जानते हैं ये लाइंस और ये बॉक्सेस हमने कई सालों से बना रखे हैं based on very long term trend of bitcoin. और आप देखेंगे बिटकॉइन संघर्ष कर रहा है, बट एक और थ्योरी मेरी है कि जब आप एक, एक लेवल को बार बार तोड़ने की कोशिश करते हैं तो वो टूट जाता है। अगर आप आवरली टाइम फ्रेम पर देखेंगे तो आप देखेंगे ऑलमोस्ट हम दस बारह घंटों तक लगातार इसको प्रहार कर चुके हैं। एक बार हम इससे टूटकर पचपन हज़ार पर गिरे भी, और मैंने कहीं ना कहीं आपको बताया भी था परसों की लाइव कमेंट्री में पेट्रियन पर जो हमारा दूसरा चैनल है क्रिप्टो मिलियनेयर रोहित शर्मा, वहां पर मैंने आपको बताया भी था कि ज़्यादा उद्घोष हो गया, ज़्यादा छप्पन सत्तावन हज़ार तक चला गया, थोड़ा थमना चाहिए। मेरी उम्मीद थी कि हम तिरपन हज़ार तक जाएंगे, हम उससे पहले थोड़ा वापसी हो गए, बट तिरपन हज़ार चौवन हज़ार अभी भी out of the realm of possibility नहीं है, क्योंकि orange box is proving out to be a very very critical, very important short term resistance. Orange box के टूटने का मतलब है हमारे पास आगे बहुत ज़्यादा बड़ी अपॉर्चुनिटी होगी। इनफैक्ट मैं दावे से कह सकता हूं यदि आप अट्ठावन देखेंगे तो आप बासठ जरूर देखेंगे। अट्ठावन और बासठ के बीच का सफर इतना तेजी से जाएगा, और उसका कारण मैं आपको टेक्निकली बताता हूं। पहले बार एक बार ये वाला पैटर्न देख लेते हैं। अच्छी बात यह है कि जिन लोगों को लग रहा था कि हम तीस चालीस हज़ार जाने वाले हैं, उनको मैं वन सेकेंड टेक्निकल्स के थ्रू याद दिलाना चाहूँगा कि ये पैटर्न हमारा टू डेज टाइम फ्रेम पर चल रहा था, लंबे समय से चल रहा था। इस पूरे साल का स्ट्रक्चर है बिटकॉइन का, और वो स्ट्रक्चर ब्रेक नहीं हुआ है, वो स्ट्रक्चर ब्रेक नहीं हुआ है, हमने उसके अंदर बाउंसिंग की है। इनफैक्ट अगर मैं इसी स्ट्रक्चर को शॉर्ट टर्म टाइम फ्रेम पर देखूं तो आप देखेंगे कितना नजदीक से इस लाइन के ऊपर हमने बाउंस किया और अब एक पैटर्न बनना है, बन रहा है उसके अंदर ही। ये पैटर्न इतना क्रिटिकल नहीं है, but that overall long term structure of the market वो बहुत इंपॉर्टेंट है और वो नहीं टूटनी चाहिए। बट शॉर्ट टर्म में मैं कहूंगा अगर हम अट्ठावन तोड़ते हैं तो हम बासठ तोड़ेंगे। ऑरेंज बॉक्स के बाद हमारा अगला स्तर जो है वो बासठ हजार है, and I will tell you why.
बात करेंगे स्टॉक मार्केट की। स्टॉक मार्केट ने जापान को बहुत बुरी तरीके से ट्रीट किया, बहुत ओवर रिएक्ट किया और करना भी चाहिए। जापान की जो समस्या है दोस्तों वो बहुत गंभीर है। वो इतनी गंभीर है कि यूएस के लिए आज तक की सबसे बड़ी रिसेशन ला सकती है। वो इतनी बड़ी है कि नैस्डैक यहाँ से 50% गिर सकता है और ये मैं आपको आंकड़ों के साथ सिद्ध करूंगा और हम इससे कैसे बचेंगे ये भी बात करेंगे। तो यहाँ पर आपके सामने है यूएस डॉलर से जापानीज येन का चार्ट जो काफ़ी तेज़ी से गिरा। एक सौ बासठ से हम 140 तक आ गए थे इन इन टर्म्स ऑफ पेयरिंग, और वहां से उसने हल्का सा वापसी की। क्यों? क्योंकि जापान ने कहा कि भैया मुझसे गलती हो गई, मैंने 25 बेसिस पॉइंट का रेट हाइक कर दिया था, मेरा फेड का टर्मिनल रेट जापान का 25 बेसिस पॉइंट है, अब 0.25, अब मैं नहीं करूंगा। अब क्या फेड पे, जापानीज फेड पे विश्वास किया जा सकता है? क्या वो अपने रेट और बढ़ाएंगे? ये मैं आपको बहुत ही एक स्टूडेंट की तरह आप सिखाऊंगा सेकेंड हाफ ऑफ द वीडियो में, तो वीडियो जरूर पूरी देखिएगा। बट सबसे पहला ये, ये पेयर ट्रेड होता क्या है जापान के अंदर, क्योंकि इंटरेस्ट रेट जीरो था, जापान के 15 से 18 ट्रिलियन डॉलर्स, ट्रिलियन जापान की इकोनॉमी से 4-5 गुना ज्यादा का पैसा लोगों ने जापान से लोन लेकर, सेंट्रल बैंक से लोन लेकर, बैंकों ने, लोगों ने नहीं सिर्फ वहां के लोकल बैंकों ने, वहां के साहूकारों ने, वहां के खरीदारों ने, वहां की कंपनियों ने, वहां के Morgan Stanleys of the worlds ने खरीदा और उससे क्या करा उन्होंने लोन लेकर जब अमरीकी एसेट्स, अमरीकी लैंड, अमरीकी क्रिप्टो, अमरीकी स्टॉक मार्केट खासकर, और वो भी रिस्क एसेट्स, वहां के, वहां के जो नैस्डैक वगैरह हैं वो खरीदे। अब जैसे ही जापानीज बैंक ने हल्का सा इशारा किया कि हम जो 30 साल से चले आ रहे हैं 0% इंटरेस्ट रेट को बढ़ाकर 25 कर रहे हैं, यहां पर एक प्रलय की शुरुआत होगी। और ये प्रलय को मैं आप समझूंगा कि आप क्लासरूम की तरह पढ़ें कि फेड क्यों chicken in the egg situation में है। अगर फेड यहां से रेट कट करता है एग्रेसिवली तो नैस्डैक तबाह हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एक तो वैसे तो इन्फ्लेशन का खतरा तो है ही है, बट वो तो हम पहले से जानते हैं, बट नैस्डैक कैसे तबाह होगा ये थ्योरी अगर आप समझेंगे, अगर इंटरेस्ट रेट कट करता है तो येन का कैरी ट्रेड और वर्स हो जाएगा। यानी कि आप सोचिए, आप येन जो है 0% पे लोन लेते थे और अमेरिका में आके पाँच, साढ़े पाँच परसेंट पर आप जो है पैसा लगा देते थे, तो आपको घर बैठे रिस्क फ्री, स्टॉक मार्केट को तो भूल जाइए, आप अपने येन का पैसा लेके डॉलर में बॉन्ड में लगा देते थे, वहां के ट्रेजरी में लगा देते थे, सरकार के लोन पर लगा देते थे, जिसके लिए आपको साढ़े पाँच परसेंट इंटरेस्ट मिलता था। घर बैठे बैठे साढ़े पाँच परसेंट का मुनाफा आप करोड़ों ट्रिलियन जितने मर्जी लोग बैंक, जापानीज बैंक आपको देने को तैयार था। अब आप कह रहे हैं कि जापानीज बैंक ने अपने 25 बेसिस पॉइंट 50, 75, 100 कर दिए और यहां पर यूएस करने लगा पाँच, साढ़े चार, चार, तीन, तो यानी जापानीज लोगों को और ज्यादा, अब हल्का सा 25 बेसिस पॉइंट का सिर्फ फर्क आया है और इतनी प्रलय आ गई। सोचिए कि अगर ये गैप अमेरिका की तरफ से नीचे आता रहा और यूएस की, जापान की तरफ से ऊपर जाता रहा तो कितना बढ़ेगा। और अगर आप रेट कट नहीं करते हैं, रेट कट नहीं करते हैं जो कि अभी 3 साल के हाई पर है, तो आप क्या करेंगे, आप वैसे भी इकॉनमी की कमर तोड़ देंगे। आपके देश के ऊपर अगर आप रेट कट नहीं करते हैं, आपके देश के ऊपर डेढ़ ट्रिलियन डॉलर का साल का इंटरेस्ट का खर्चा है सिर्फ, क्योंकि आपके ऊपर लोन है 35 ट्रिलियन का और 35 ट्रिलियन का पाँच, पाँच परसेंट आप खुद को लोन, खुद के लोन के ऊपर चार्ज करते हैं, तो लोगों को आप 5% का देते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि जापानीज, जापान में लोगों ने अपने बैंक से लोन लिया 0% पे और आके अमेरिका के बॉन्ड खरीद लिए। बॉन्ड का मतलब क्या है कि आपने अमेरिकी सरकार को लोन दिया है और अमेरिकी सरकार उस पर आपको पाँच प्रतिशत, साढ़े पाँच प्रतिशत इंटरेस्ट देती है। I hope ये आप समझ गए कि जापानीज कैरी ट्रेड क्यों अभी सिर्फ शुरुआत हुई है इसके फटने की। अगर यहाँ पर जापान ने गलती से भी रेट बढ़ाने का और अंदेशा दे दिया या अमेरिका यहाँ पर रेट कट करने लगा, जो कि हम तीन साल से हाथ जोड़कर उम्मीद कर रहे हैं कि भैया कर दो वरना आपकी इकॉनमी तबाह हो जाएगी, आप खुद ही अपने इंटरेस्ट रेट का फायदा नहीं। इसलिए मैंने वीडियो की शुरुआत में कहा कि अनफॉर्चुनेटली अगर आप क्रिप्टो में हो तो आपको मैक्रो समझना जरूरी है। पर अब दोस्तों आप पूछेंगे इससे बिटकॉइन क्या मैं बेच दूं, क्या मैं क्रिप्टो से निकल जाऊं? यस, मैं मानता हूं कि बिटकॉइन और क्रिप्टो एक रिस्क एसेट है। मैं मानता हूं कि यहां पर मनी मार्केट का प्रेशर रहता है, पर बिटकॉइन बना ही इस दिन के लिए हुआ है। ये मैं हमेशा कहता हूं, स्लोली एंड then suddenly. ये ओवर रिएक्शन बिटकॉइन का इसलिए क्योंकि बिटकॉइन को पता नहीं इन चीज़ों से डील कैसे करता है, but when it starts dealing it doesn't care कहाँ जंग हो रही है, कितनी जंग हो रही है। एक बार उसको जंग पता चल जाए, वो बच्चा है अभी जिसको पता नहीं है कि मैं कैसे लूँ। और यही चीज़ दोस्तों मैंने आपको जो आज मैं कह रहा हूँ, आज बिटकॉइन वैसा है जैसा सोलह हज़ार पर था, जैसा कोविड क्रैश पर था, उस लेवल पर। और उस समय मैंने आपका हाथ पकड़ के आपके बिटकॉइन खरीदवाए थे। सो उस समय भी क्या होता, पहली बार एफ टी एक्स जैसी एक्सचेंज का कोलैप्स होता, जब हमारी घर की, हमारे खुद के कज़न ने घर में आग लगाई है, तो ये तो जापानीज तो फिर भी पुराने दूसरे बाहर के लोग हैं। हमारी एफ टी एक्स ने, जिसके पास ऑलमोस्ट पाँच दस percent of the crypto in the world थे, वो जब बैंकरप्ट हो गया, वो जब पैसे लेके भाग गया, तब बिटकॉइन सोलह हज़ार से बाउंस कर पाया। तो आज पचास हज़ार से क्यों नहीं बाउंस करेगा? One more rate hike by Japan will not make any dent. अब बिटकॉइन को प्रभाव नहीं पड़ेगा। उसको सिर्फ एक बार आदत होनी होती है, उसको सिर्फ एक बार सीखना होता है, उसके बाद वो रोबोट है, वो उससे संघर्ष कर लेता है। गाइस अगर आप ट्रेड लेना चाहते हैं, आप जानते हैं मेरे कुछ बॉट ट्रेड्स ओपन हैं जो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट देने वाले हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक्स को यूज़ करें। साथ ही साथ यूट्यूब पर जाकर सर्च भी करना क्रिप्टो मिलियनेयर रोहित शर्मा, तो आप जाके हमारे ऑल्टकॉइन चैनल को का हिस्सा बन पाएंगे। वहां पर आपको बहुत मजा आएगा। वहां पर इन वेल्स न्यूज़ सौ बिटकॉइन दोस्तों, सौ बिटकॉइन होते हैं करीब साठ करोड़ के, और यहां पर करीब सौ वेल्स ने एक दिन में सौ बिटकॉइन से ज्यादा खरीदे। नंबर ऑफ एड्रेसेस जिनके पास सौ से ज्यादा बिटकॉइन है वो एक दिन में सौ से ज्यादा बढ़ गए। आप देख सकते हैं कि कौन खरीद रहा है और किसके हाथों से बिटकॉइन निकलते जा रहे हैं। अच्छा, अब मैं आपको एक बात के लिए आगाह कर दूं, जो ऑलरेडी डेथ क्रॉस की बात आने लगी और अधिकतर अनपढ़ यूट्यूबर आपको डराने लग जाएंगे ना, और ऑब्वियसली यही टाइम है डराने का, जब मार्केट नीचे होती है तब कोई खरीदता नहीं, but I will give you proper understanding कि ये डेथ क्रॉस क्यों आपके लिए डरने वाली बात नहीं है। डेथ क्रॉस होता क्या है, जब 50 डेज मूविंग एवरेज जो येलो लाइन है वो नीचे जाने लगती है और 100 डेज मूविंग एवरेज उसको क्रॉस करके ऊपर निकल जाती है डेली टाइम फ्रेम के ऊपर। बट ऐतिहासिक तौर पे मैंने आपके लिए रिसर्च की, क्योंकि मुझे पता है अभी यूट्यूबर जागे नहीं है, जब उनको एक दूसरे से सुनते हैं, एक दूसरे का डेटा कॉपी करते हैं, एक दूसरे के आइडियाज कॉपी करते हैं, फिर एकदम से सबको डेथ क्रॉस की एक वीडियो बनानी क्योंकि उस पर व्यूज आते हैं। हिस्टोरिकली जब जब बिटकॉइन में डेथ क्रॉस आया उसके साठ दिनों बाद, साठ दिनों बाद फ्रॉम द डेथ क्रॉस चालीस परसेंट से ज़्यादा बिटकॉइन पंप किया है आठ दफ़ा, चालीस परसेंट, पैंतीस परसेंट सात दफ़ा। और गिरावट देखिए, तीस परसेंट की गिरावट सिर्फ एक बार आई है, बीस परसेंट की गिरावट दो बार आई है और चार पाँच परसेंट की गिरावट तीन बार आई है। But number of times bitcoin has gone up twenty, thirty, forty percent is, is dozens. तो death cross, don't worry, I think लोगों की लिमिटेड अंडरस्टैंडिंग और लिमिटेड मेमोरी होती है और वो उसी की बेसिस पे वीडियोस बनाते रहते हैं। Yes, there will be a word called death cross, but don't get worried about that. And finally दोस्तों, हम अपने गिव अवे के बारे में बात कर लेते हैं। आप जानते हैं हर शनिवार को मैं पचास डॉलर का गिव अवे देता हूं <clears throat> और मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं कि हफ्ते दर हफ्ते उसके जो, अ, प्रतियोगी हैं उनकी संख्या कम होती जा रही है। और उसका मतलब, उसका कारण मैं आपको बताता हूं कि पहले मैंने गिव अवे का तरीका बहुत आसान बना रखा था कि मैं आसान सा सवाल पूछता था, और दूसरी बात है कि लोगों में श्रद्धा और सेवा भाव नहीं है। मैं ये इस कारण से गिव अवे देता हूँ और मैं हर, हर महीने, हर, हर महीने ऑलमोस्ट पच्चीस से तीस हज़ार रुपये का अपनी जेब में छेद करता हूँ, पैसे व्यर्थ करता हूँ, उसका कोई फ़ायदा नहीं होता है। वो इसलिए क्योंकि मैं जो है करीब तीन सौ चार सौ कमेंट्स जो इस वीडियो में आते हैं उन सबको नहीं पढ़ पाता हूँ, और आप में से काफ़ी लोग इस चैनल से सीख रहे हैं। तो मैं चाहता हूँ जिन लोगों के प्रश्न हो उसका आप उत्तर दें, कमेंट्स में एंगेजमेंट करें ताकि एल्गोरिदम को भी इससे फ़ायदा हो, ये वीडियो और लोगों तक पहुँचे और हमारे चैनल का प्रसार हो, जो कि बहुत ज़रूरी है क्योंकि मेरा काम है लोगों को ट्रेन करना, सिखाना और ऐसे फालतू के ज्ञान नहीं कि आप डॉट खरीद लो, आप शिबा इनु खरीद लो, ये लॉन्च आने वाला है, ये एयर ड्रॉप आने वाला है, उससे मेरे विचार से आज तक किसी का फ़ायदा नहीं हुआ, उल्टा लोग खरीदने के बाद नुकसान में पड़े रह जाते हैं। तो सेवा भाव है बिटकॉइन लोगों को दिलवाने का और बिटकॉइन से संबंधित लोगों के मस्तिष्क से भय निकालने का। तो यदि आप इस मुहिम का हिस्सा हैं और यदि आप में थोड़ा सा एक काइंड हार्ट है तो कमेंट्स में जाइए और हमारे आज के गिव अवे का उत्तर दीजिए, जहां पर मैंने आपको जापानीज येन का करंट टर्मिनल रेट बताया था और, अ, फेड के टर्मिनल का रेट बताया था। वो टाइप कीजिए, उससे क्या होगा, एक तो आपके जहन में रहेगा कि कैरी ट्रेड क्या होता है और साथ ही साथ आप जाके ढूंढिए अगर कोई व्यक्ति आपसे, और बहुत सारे लोग क्वेश्चन पूछते हैं और मैं इस बात का कसूरवार हूँ कि मैं उन प्रश्नों के ज़्यादा उत्तर नहीं दे पाता। हालांकि मैं कभी-कभी कोशिश करता हूँ तो कई लोगों को प्रश्नों के उत्तर मिलते भी होंगे, बट ज़्यादा प्रश्नों के उत्तर हम कहाँ पर देते हैं, वो हम देते हैं पेट्रियन के ऊपर या फिर हमारे क्रिप्टो मिलियनेयर रोहित शर्मा दूसरे यूट्यूब चैनल पर, वहाँ पर मैं लाइव आ जाता हूँ, लाइव आके आपके प्रश्नों के उत्तर दे देता हूँ। तो I hope that satisfies you. अपना ख्याल रखिए, धन्यवाद, जय हिंद।